दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel H P success classes में। दोस्तों sbi clerk pre की एग्जाम डेट्स आउट हो गई है और एग्जाम डेट आउट हो गई तो अब स्टूडेंट का डाउट है कि एडमिट कार्ड कब आएगा। एडमिट कार्ड से आपको क्या लेना देना, जब एग्जाम डेट आ गई है, आपको पता है कि एग्जाम इस तारीख को होगा, तो आपको और ज़्यादा मेहनत करनी है। स्टूडेंट की आदत होती है कि एडमिट कार्ड कब आएगा, फिर जब एग्जाम हो जाएगा तो प्री का रिजल्ट कब आएगा, रिजल्ट आएगा तब हम मेंस की तैयारी करेंगे। तो ऐसा मत करो आप कि एडमिट कार्ड आएगा तभी आपको पढ़ोगे, तो आपको अभी से प्रिपरेशन करनी है, और क्योंकि अब आपके पास बारह तेरह दिन रहे हैं, ठीक है। तो एग्जाम डेट है पाँच छः ग्यारह बारह जनवरी में एग्जाम है प्री, और मेंस भी मोस्ट प्रोबेबली आपका फेब में अठारह फरवरी को होने वाला है। ऑफिशियल अभी नहीं है बट अठारह फरवरी को होने के पूरे पूरे चांसेस है। तो अब बहुत कम टाइम रह गया है। अगर किसी को मोटिवेशन नहीं मिल रहा है कि मैं क्या क्यों पढ़ूँ, कैसे पढ़ूँ, तो आप यही सोचो कि दो महीने पढ़ना है, दो महीने में आप अपना हंड्रेड परसेंट दे दो तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा और अप्रैल तक आपकी जॉब भी लग जाएगी, ठीक है। और प्लस बहुत सारे स्टूडेंट के अभी इशू हो रहा है कि वो साठ मार्क्स पैंसठ मार्क्स के आसपास आ रहे हैं, जबकि उनको सब कुछ आता है, बट वो सिली मिस्टेक्स कर रहे हैं या कुछ गलत तरीके से अटेम्प्ट कर रहे हैं। तो मैं कुछ पॉइंट्स बताता हूँ आप लोगों को जो आपको दस बारह दिन करना है एग्जाम से पहले, तो इन सारी चीज़ों से आपके मार्क्स इंप्रूव होंगे, प्लस सिलेक्शन भी आपका होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। और इसके अलावा अगर sbi clerk के करंट अफेयर के लिए मैं जल्दी कोर्स स्टार्ट करने वाला हूँ, उसके ऊपर मैं वर्क कर रहा हूँ। जैसे ही होगा लॉन्च तो TELEGRAM CHANNAI के थ्रू मैं लिंक शेयर करूँगा, वहाँ से आप जाके बाई कर सकते हो। और उसमें मैं बहुत सारी चीज़ें रखूँगा जिससे आपको करंट अफेयर याद हो। मेन मेरा मोटिव रहेगा करंट अफेयर याद करवाने का, plus twenty five plus score करवाने का। करंट अफेयर में यही दिक्कत होती है कि लोगों को याद नहीं रहता है, तो मेरा मेन मोटिव यही रहेगा कि आप लोगों को करंट अफेयर याद रहे, ठीक है। अब sbi clerk में स्कोर साठ पैंसठ आ रहा है तो अस्सी तक कैसे ले जाना है, अस्सी प्लस कैसे लेके जाना है, तो कुछ चीज़ें करनी है अब आपको। सबसे पहले तो आपको पॉजिटिव रहना है। कि पॉजिटिव कैसे, कि भले ही आपके साठ पैंसठ मार्क्स आ रहे हैं बट आपको माइंड में ये रखना है कि आप एग्जाम क्लियर कर लोगे, क्योंकि जो आप सोचते हो वो होता है। तो आपको पॉजिटिव रहना सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके अलावा आपको क्या करना है, आप डेली दो फुल मॉक्स देने, एक मॉक्स एक अगर कोई एक मॉक दे रहा है तो उसको रोक दो, दो मॉक देने और दोनों मॉक अलग अलग वेबसाइट से देने, ठीक है, सेम वेबसाइट से मत देना। और ट्राई करना एक ईजी लेवल का और एक टफ लेवल का मॉक दो, ताकि बैलेंस रहे, ठीक है। और दोनों को सोल्व करना है। मॉक देने के बाद बहुत सारे स्टूडेंट की आदत होती है, जैसे मॉक दिया मार्क्स अच्छे नहीं आए तो उसको मॉक को छोड़ के तुरंत ही दूसरा मॉक देंगे। वो नहीं करना है आपको, चाहे कितने भी मार्क्स आए। आपको क्या करना है, उसको मॉक को सबमिट कराएं, मार्क्स देखे, रैंक देखी, फिर आपको करना है जो क्वेश्चन आपके रॉन्ग हुए हैं उनको सोल्व करना है, फिर जो मिस हुए हैं, जो आपने नहीं किए हैं, टाइम खत्म हो गया उसको करना है। फिर आपको उसके बाद देखना है जो आपने अटेम्प्ट किए हैं उसका टाइम देखना है, आपको टोटल करना है और उस टाइम में आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। जैसे आपने अठारह मिनट ही यूज़ हुए, अठारह मिनट में आपके तीस मार्क्स आए बट तीन मिनट आपके वेस्ट हुए हैं, तो आपको वो तीन मिनट वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि तीन मिनट में आप कुछ एक या डेढ़ मिनट आपने ऐसे क्वेश्चन में लगाया होगा अर्थमेटिक के जो आपसे नहीं हुआ, तो आपको उस पॉइंट को बहुत फास्ट करना है और उसके बेसिक को स्ट्रॉन्ग करना है, ये सारी चीज़ें करनी है, ठीक है। और इस टाइप से एनालिसिस करना है आपको हर एक मॉक का, भले उसमें थोड़ी देर लगेगी बट इससे आपको आइडिया लगेगा कि आप कहाँ फंस रहे हो, कहाँ आप मिस्टेक कर रहे हो, ठीक है। और उसके अलावा आपको अटेम्प्ट करने की स्ट्रेटजी पे ध्यान देना होगा, और ये सारे सेक्शन में करना है आपको, क्वांट में भी, रीजनिंग में भी और इंग्लिश में भी, ठीक है। और अटेम्प्ट करने की स्ट्रेटजी मैं बताऊँ, जैसे इंग्लिश आती है तो इंग्लिश में आपको पहले ही आरसी दिखा, तो आरसी पहले नहीं करना है आपको, पहले आपको फिलर्स, मिसपेल्ड या वर्ड स्वैप, क्लोथ टेस्ट, इस टाइप के क्वेश्चंस करने हैं स्टार्टिंग में। फिर जैसे आपके पास आठ नौ नौ दस मिनट बचे हैं, फिर आप आरसी करो। फिर लास्ट में जो ईजी क्वेश्चन है वो रखो दो तीन मिनट के लिए, ठीक है। जैसे एरर हो गया, क्लोथ टेस्ट हो गया, ये ऐसी चीज़ जो लास्ट के दो से तीन मिनट में हो जाए। बीच में आपको आरसी करना है, आरसी बिल्कुल लास्ट में भी नहीं करना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें ध्यान रखनी है। और क्वांट की बात करें तो क्वांट में सिंप्लीफिकेशन पहले करो, फिर नंबर सीरीज में अगर मिसिंग आ रही है तो करो, रॉन्ग नंबर सीरीज पहले मत करना, ठीक है। और क्वाड्रेटिक हो गई उसके बाद, और डी आई हो गई। लास्ट में आपके पास आप ये टारगेट रखो क्लरिकल एग्जाम में कि आपके पास नौ मिनट बचने चाहिए, आठ से नौ मिनट अर्थमेटिक के लिए, क्योंकि अर्थमेटिक आजकल काफ़ी टाइम टेकिंग आ रही है, अच्छी आ रही है। अगर मान लो आपके पास सात से आठ मिनट रहा तो सात आठ मिनट में अगर आठ आठ अर्थमेटिक भी कर लेते हो तो भी तैंतीस अटैम्प्ट हो जाएंगे आपके आराम से क्लरिकल में, जो बहुत अच्छे हैं। और आजकल काफ़ी अच्छे लेवल की अर्थमेटिक आ रही है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। तो वो कब टाइम मिलेगा, जब आप simplification, D I, quadratic, number series इनको बहुत फास्ट करोगे तब, ठीक है। ये सारी चीज़ें करनी है। और थर्ड रीजनिंग, रीजनिंग में पहले डायरेक्शन डिस्टेंस करो और कोडिंग डिकोडिंग करो, Chinese coding decoding, alpha numeric series आई तो वो करो। ब्लड रिलेशन पहले नहीं करना है आपको, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। फिर ईजी वाली पजल जो वन वेरिएबल की पजल आएगी सिंगल सिंगल, जो स्टैक बेस बनती है, इसका मतलब फ्लोर में है वो, या वीक बेस हो, मंथ बेस हो, ये वाली पजल पहले करो, फिर सर्कल वाली, फिर लीनियर अरेंजमेंट वाली। ये ऑर्डर आप सेट करो। हर पेपर जो भी मॉक टेस्ट देते हो, भले आपके पचास मार्क्स आ रहे हैं अभी, ठीक है, अभी आपने प्रिपरेशन स्टार्ट की, बट आप जो भी मॉक दे रहे हो उससे पहले आप ये सारी चीज़ें करो। और मॉक देने से पहले एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये सोचो कि क्वेश्चन को आप पूरा पढ़ोगे, जो भी क्वेश्चन दिया है उसको पूरा पढ़ोगे। बहुत सारे स्टूडेंट क्या गलत पढ़ लेते हैं, जैसे अपने पेयर बनाने वाला था रीजनिंग के अंदर कि कितने मीनिंगफुल पेयर बन रहे हैं, तो उसमें क्या करता है स्टूडेंट, अगर कुछ भी नहीं लिखा है तब तो फॉरवर्ड और बैकवर्ड दोनों चेक करना है। अगर मान लो ओनली फॉरवर्ड लिखा है तो स्टूडेंट उसको नहीं पढ़ता है, दोनों साइड चेक कर लेता है। या कोई पजल पढ़ रहे हो तो थर्ड टू the right बैठा है बट आप उसको थर्ड टू the left पढ़ लिया, तो ये जल्दी जल्दी करते हो ना आप, इस वजह से होता है। तो सब हर बार मॉक देने से पहले आप सोचोगे कि मैं आराम से करूँगा, और सोचते सोचते ये आदत सही हो जाएगी आपकी और मार्क्स इंप्रूव होंगे, क्योंकि पाँच से दस मार्क्स तो ऐसे होंगे मॉक के अंदर भी आप आप खुद की वजह से नहीं आ रहे हो, खुद गलती कर रहे हो। तो ये सारी चीज़ें चेंज करनी है आप लोगों को, ठीक है। और एनालिसिस जो मैंने बताया उस तरीके से एक बार जरूर करना, आप टाइम नोट करना, क्योंकि सिंप्लीफिकेशन में मान लो किसी में चालीस सेकंड लगे, किसी में पचास सेकंड, किसी में दस सेकंड, किसी में बीस सेकंड, तो उसको एक बार ऐड करो। एटलीस्ट आप दो से तीन दिन तो करो, आपको पता लगेगा कि एक घंटे का मॉक है तो आपके जो मार्क्स आए ना वो आपके चौपन मिनट से ही आए या तिरपन मिनट से आए, बाकी के छः से सात मिनट आपने वेस्ट किए, तो उसको आपको अच्छे से यूज़ करना है। मेन एनालिसिस यही होता है, ठीक है। केवल मॉक को सोल्व करना एनालिसिस नहीं होता, अपने टाइम को भी अच्छे से मैनेज करना आना चाहिए, ठीक है। और उसके अलावा अभी गाइडली पे अभी न्यू ईयर का और क्रिसमस का ऑफर चल रहा है, अभी फाइव हंड्रेड में आपको मॉक टेस्ट भी मिलेगा प्लस पीडीएफ कोर्स भी मिलेगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा। और अगर आप बाई करो तो कोड यूज़ करना स्पीडफुल, ठीक है। और TELEGRAM चैनल का लिंक दे रहा हूँ मैं, मेरे TELEGRAM चैनल उसको ज्वाइन कर लेना, बाकी सारे अपडेट्स मैं दूंगा आप लोगों को, ठीक है। ये सारी चीज़ें करो। और उसके अलावा मान लो किसी का इंग्लिश वीक है तो उसको क्या करना है, चार पाँच दिन तक कंटिन्यू इंग्लिश के दो तीन सेक्शन मॉक लगाना है डेली, और उसको अच्छे से एनालिसिस करना है। प्री के अंदर इंग्लिश मतलब बैंक एग्जाम में आपका ग्रामर का कोई रोल नहीं है, जितनी आप रीडिंग करोगे डेली दो तीन एडिटोरियल पढ़ोगे उससे बहुत इंप्रूवमेंट आएगा। और जितनी आप आपको वर्ड्स के मीनिंग भी पता होने चाहिए, और जैसे जैसे रीडिंग करोगे आपको आइडिया लगने लग जाएगा पॉजिटिव वर्ड है नेगेटिव वर्ड है, उससे भी आप मार्क कर सकते हो, ऑप्शन एलिमिनेट करके भी कर सकते हो, ठीक है। दो तीन सेक्शनल मॉक दो, मान लो किसी की क्वांट वीक है तो डेली के तीन सेक्शनल मॉक देने हैं आपको, तीन चार, उसको सोल्व करना है, अच्छे से एनालिसिस करना है। अगर आप इधर उधर वीडियो देख रहे हो डेली, कि आप प्री के लिए भी डेली यूट्यूब से वीडियो देख रहे हो, अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया फिर भी वीडियो देख रहे हो तो गलत है। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, बेसिक क्लियर है, तो आपको बस अब प्रैक्टिस प्रैक्टिस करना है। भले मान लो किसी का कॉन्सेप्ट क्लियर है, मार्क्स नहीं आ रहे हैं, तो दो की जगह तीन मॉक कर दो, तीन की जगह चार कर दो, ठीक है। और सोचने का फर्क पड़ता है। मैंने भी जब पहली बार I P S clerk दिया था तो मेरे मार्क्स पचपन साठ पचपन साठ आ रहे थे, बट मेरे माइंड में कॉन्फिडेंस था कि मैं एग्जाम टाइम में क्लियर कर दूंगा, अभी मैं छोटी छोटी मिस्टेक कर रहा हूँ। तो ये सब चीज़ें आपको करनी है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉजिटिव रहना है, ठीक है। और विजुअलाइजेशन करना है बार बार कि आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा, अठारह फरवरी के बाद आप जल्दी जॉब लग जाओगे अप्रैल तक, ठीक है। और sbi clerk की सैलरी स्लिप अभी मैंने अपलोड की है इसी चैनल पे, तो वो जाके देख लेना, आपको एक तरीके से वो भी मोटिवेशन मिलेगा, ठीक है। और जल्दी मैं अब जी ए की चेकलिस्ट भी मैं यूट्यूब पे शेयर करूँगा, R B I assistant S B I clerk दोनों के लिए, और प्रॉपर कोर्स स्टार्ट करूँगा मैं sbi clerk mains के लिए, और आरबीआई असिस्टेंट के लिए जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उसकी मैं पांच क्लासेस मिनिमम पांच क्लास यूट्यूब पे अपलोड करने की ट्राई करूँगा। तो अभी से मैं इस पर वर्क कर रहा हूँ। उनतीस दिसंबर को मेंस है आरबीआई असिस्टेंट का, क्योंकि आरबीआई असिस्टेंट मेंस मैंने दिया था, उसमें मैंने twenty point seven five score किया था, और जबकि बहुत टफ था। तो आइडिया है मुझे, काफ़ी मेंस दे दिए हैं, तो आइडिया है कि कैसे जीए में स्कोर करना है, वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को शेयर करूँगा, ठीक है। वीडियो को लाइक करना और ये सारी चीज़ें आप अच्छे से फॉलो करो, ओके। दो महीने पढ़ना है, जॉब लेनी है, ये सोचो आप, ठीक है। Okay, good luck, have a nice day, thank you for watching this video.